सरका दूसरा चंद्ग्रेहन भाद पर पूनी माँ पर 18 सितंबर को लगने जा रहा है यह आंसिक चंद्ग्रेहन होगा इसमें चंद्रमा की सत्य का एक छोटा सा हिस्सा प्रत्वी की छाया के सबसे गेहरे मध्य भाग में ढग जाता है जिसे अंबरा कहा जाता है लेकिन अंद्र ग्रेहन सुब नहीं होगा आएए विस्तार से जानते हैं जिसके कारण इसको चंद्र ग्रहन कहा गया है शुष नहीं है फिर भी हम इस ग्रहन का बिसेशुरोफ से बिशलेशन करते हें तो यह ग्रहन जो है तीन रासियों के उबर अफर डालने जा रहा है पहली रहेगी संबरासी संबरासी के जो जातक हैं इनका परिवार में विवाद होगा अन्य स्थानों पर भी विवाद हो सकता है इसलिए इनको अपनी बानी पर स्वयम रखना चाहिए और बाहन जो है वह सावधानी से चलाना चाहिए दुरगष्णा का बिवाद हो सकता है या इनका अफ़ान परिवर्दन होने के भी योग रहेंगे तीसरी है कन्या रासी की दूज़ातक है इनको इस ब्रहन के प्रभाव के करण स्वास्त में नरम गरम बना रहेगा अस्वस्तता बनी रहेगी और लंबी यात्रा की योग बनेंगे लेकिन लंबी यात्रा में इनको परकार के अफविदाओं का भी सामना करना पर सकता है, इनको करजा नहीं लेना चाहिए और किसी को करजा देना भी नहीं चाहिए, इनके धन अटकने के योग रहेंगे, तो यह जो तीन राथी के जातक हैं, इनको ओम नमस्तवाय मंतर का जब करना च चाहिए, ऐसा करने से ही है दोस्ता मापना हुजाएगा